पंजाब में होने वाले 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने बीजेपी की जीत का दावा किया है। जी हां, अनुराग ठाकुर ने पंजाब की कैप्टन सरकार व पश्चिम बंगाल में ममता की सरकार पर लोकतंत्र की हत्या करने का आरोप लगाया है, जिसके चलते पंचायत चुनाव के दौरान पंजाब में कई जगह पर प्रत्याशियों को नॉमिनेशन पेपर फ़ाइल न करने देने व पश्चिम बंगाल में तृणमूल के राज में हत्या व हिंसा का दौर चलने की अनुराग ठाकुर ने बात कही है। गौरतलब है कि अनुराग ठाकुर बिलासपुर उपायुक्त कार्यालय के बचत भवन में दिशा की बैठक लेने पहुँचे थे, जहाँ उन्होंने विभिन्न विभागों के अधिकारियों के साथ केंद्र सरकार की विभिन्न योजनाओं की धरातल रिपोर्ट मांगी और ज़िले के लोगों को योजनाओं का कितना लाभ मिला इस बात की जानकारी भी ली। वहीं अनुराग ठाकुर ने पश्चिम बंगाल की नहीं बल्कि पंजाब में भी बीजेपी खेलने का दावा करते हुए जहाँ एक और देश में भ्रष्टाचार मुक्त सरकार देने के बाद अब पश्चिम बंगाल में भी सुशासन देने वाली भाजपा सरकार के आने के साथ ही 2022 में पंजाब की जनता द्वारा भी बीजेपी को भरपूर समर्थन देने की बात कही है। इसके साथ ही अनुराग ठाकुर ने पंजाब व पश्चिम बंगाल का उदाहरण देते हुए कहा कि कुछ राज्य ऐसे हैं जहाँ एक नई प्रथा शुरू हो गई है जिसमें नॉमिनेशन पेपर फ़ाइल न होने देने का रिवाज है, जिसे आने वाले समय में भाजपा खत्म करेगी और सत्ता में आकर इस तरह की गुंडागर्दी पर अंकुश लगाएगी।
दिशा कमेटी की बैठक महत्वपूर्ण है, क्योंकि केंद्र सरकार के जो कार्यक्रम हैं, उनको ज़मीनी स्तर पर, धरातल पर लागू हो, विलंब ना हो, और उसमें जो हमारे अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, उनकी जवाबदेही भी तय होती है और इसमें आम आदमी को लाभ भी मिलता है। हर तिमाही पर जब ये बैठक होती है तो हम सब मिलकर प्रयास करते हैं एक टीम के रूप में, चाहे विधायक हों, अधिकारी हों, कर्मचारी हों, हम मिलकर इन योजनाओं को ज़मीन पर लागू करवाएँ। कहीं पर विलंब होता है तो उन उन क्षेत्रों में हम लोग पुश करते हैं ताकि अगली तिमाही तक उसमें सुधार हो। आज की बैठक में भी मनरेगा से लेकर बाकी सब केंद्र की योजनाओं के ऊपर यहाँ पर चर्चा होगी ताकि जिला बिलासपुर का विकास हो सके। एक नई प्रथा कुछ राज्यों में शुरू हो गई जहाँ पर पेपर नॉमिनेशन नहीं करने दिए जाते, बाकी दलों की आवाज़ को रोका जाता है। तृणमूल के राज्य में पश्चिम बंगाल में वहाँ पर हत्या हिंसा का दौर चला, वहाँ पर भी ऐसा और पंजाब में भी आपने देखा बहुत जगह पर ऐसी घटनाएँ हुई जहाँ नॉमिनेशन पेपर तक फाइल नहीं होने दिए। तो लोकतंत्र की हत्या नहीं तो और क्या है। देश को एक अच्छा लोकतंत्र चाहिए, स्वच्छ, स्वस्थ और सशक्त लोकतंत्र चाहिए और उसकी नींव पंचायती राज के चुनाव में होती। हिमाचल में भी चुनाव हुए, कहीं कोई दंगा फसाद कुछ नहीं हुआ, किसी को नॉमिनेशन पेपर फ़ाइल करने से नहीं रोका गया, तो पंजाब में ऐसा क्यों हुआ? अब रोक सकते हैं, लेकिन जब विधानसभा आएगी तो जनता वहाँ पर बदलाव करके देगी, वहाँ पर भी कमल खिलेगा, पंजाब में भारतीय जनता पार्टी आएगी। जिस तरह से तृणमूल कांग्रेस ने बढ़ाई है, ये अपने आप में स्पष्ट तौर पर दिखता है कि तृणमूल की नाव डूबने वाली है। घबराहट तृणमूल में देखने को मिलती है। तृणमूल के नेता लगातार तृणमूल कांग्रेस को छोड़कर जा रहे हैं और ममता बनर्जी का भ्रष्टाचार, जो कट मनी से लेकर कोल माफिया तक, ये सारा करप्शन का जो धंधा था, ये जनता के सामने आया है। बाईपो, जिसको ममता बनर्जी का भतीजा यानी कि दीदी बाईपो की सरकार, इसको लूट और भ्रष्टाचार की सरकार के रूप में पश्चिम बंगाल के लोग देखते हैं और भ्रष्टाचार मुक्त शासन चाहते हैं, तो सुशासन के लिए वो नरेंद्र मोदी जी की सरकार को देखते हैं, भारतीय जनता पार्टी को एक विकल्प के रूप में देखते हैं, क्योंकि देश में भी भ्रष्टाचार मुक्त सरकार किसी ने दी तो मोदी जी ने, और बंगाल में भी नई सरकार एक बदलाव के रूप में लेकर आएँगे और सुशासन कायम करेंगे तो भारतीय जनता पार्टी करेगी।